सब्सक्राइब में इस सब्सक्राइब करता कि फ्रहु लमीसमेश मारे दिन्ट यह इंप खे險g सिंहे जीशार यह पर में बोल सकता हूं एट में वship थैश सब्सक्राहर से इस अड़ यह दो हमें फीचल ανα को बोला दो supplementary angle supplementary मतलब क्या होता है कि इन दोनों को एडिशन होना चाहिए that should be equal to 180 degree supplementary मतलब 180 degree और complementary मतलब 90 degree ध्यान रखेंगे supplementary मतलब 180 degree ठीक है और हमको बोला देसार इन दे रेशियो ऑफ 2 is to 3 मतलब क्या होता है कि x by y की की वालु किया है 2 by 3 है ठीक है यह जी स्क्राइब हो गई तो मैं आसा बुल सकता हूं दिखे x की वालु क्या देगी 2 y by 3 मैंने जो y है में वहां multiply करता हूं तो तो मैं यहां पर यह जो x है यहां substitute कर सकता हूं तो यहां पर 2 y by 3 plus y that is equals to 180 degree that means 5y upon 3 5y upon 3 is equals to 180 degree y is equals to 3 into 180 degree divided by 5 यह चीज़ क्लियर हो गई तो हमको क्या पूछ रहते हैं question के अंदर find the smallest angle find the smallest angle मतलब basically हमको y ढूनना है y या फिर x जो भी इंदर में से smallest होगा तो बस वो ढून लेते हैं हम लोग कैसा ढून रहेंगे 180 divided by 5 ठीक है into 3 तो देखिए यह value होती है 36 इंदरों को cut करूँगा तो 36 into 3 that is 108 तो यह आगे 108 degrees ठीक है अब यह अगर 108 degree आया तो x क्या देगा में पास में x will be 72 ठीक है because कैसे x is equals to 180 minus y 180 minus 108 that is 72 तो इंदर में से smallest कौन सा है x तो हमारे पास क्या होता है एक्स हमारा final answer x is 72 degree smallest angle is 72 degree ठीक है अब दूसरा बाट solve करते हैं दूसरा बाट क्या दिया हुआ था हमको question के अंदर the difference between the difference in the measure of two supplementary angles is 80 degree एक यह बाट solve होगे हम लों का अब हमको दूसरा बोलावाए था कि हमारे पास में difference मतलब बोला है कि दू हमारे पास angles है मैंने बोला है वापस वही चीज़ लेट टू अंगल्स तो मैं क्या करता है अब दूनों को आड करता हूं ठीक है तो दूनों को आड करता हूं तो 2x is equals to 180 plus 80 that is 260 तो x के यहां से क्या देगी में पास में 130 degree यह clear हो गया मैंने क्या कि दूनों को आड कर दिया तो दूनों को आड करेंगे तो यह और यह y cancel हो जाएगा अगर एक सागे में तो यह क्या होता है 180-6 तो 180-130 तो यहां से जादेगा में पास में 50 तो में बस यह answer आगया एकस की वालीव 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 50 डिग्री मतलब दो आंगल्स क्या है 130 और पहले वाले का अंशल था 72